कैब एग्रीगेटर से दोपहिया वाहन निर्माता बनी ola electric मोबिलिटी ने आज यानी 8 सितंबर से अपनी पहली electric scooter Ola S1 scooter की बिक्री को शुरू कर दी है। कंपनी ने अपनी इलेक्ट्रिक स्कूटर की बिक्री शुरू करने के लिए 8 सितंबर का दिन इसलिए चुना है क्योंकि यह दिन वर्ल्ड ईवी डे के रूप में मनाया जाता है। अगर आप पेट्रोल वाली बाइक से इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ स्विच करते हैं तो इनको एक बढ़ावा मिल सके, इसलिए इसको आज के दिन ही बिक्री के लिए स्टार्ट किया गया है। ola electric S1 और S1 pro scooter को इंडिया में 15 अगस्त को 1 लाख रुपए की शुरुआती कीमत और काफ़ी धूमधाम से इसको लॉन्च किया गया था। इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए देश के विभिन्न हिस्सों में दी जाने वाली विभिन्न SUBSIDY के आधार पर इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की कीमत भी अलग अलग होगी। ola electric ने जुलाई में चार सौ निन्यानवे रुपये की रिफंडेबल राशि के साथ प्री लॉन्च BOOKING भी शुरू किया था और इसे ज़बरदस्त प्रतिक्रिया मिली थी। बाद में हफ्तों में ola electric ने लगभग 1000 शहरों से ऑर्डर मिलने की पुष्टि की थी। 15 अगस्त के बाद स्कूटर की लॉन्चिंग के बाद ऑर्डर में काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिला है। अब जो ग्राहक खरीदारी को पूरा करना चाहते हैं वो आज के दिन बुधवार से ऐसा कर सकते हैं, जो कि पहले ऐसा आपको देखने को ऐसा ऑप्शन नहीं मिलता था, बट आज से इसके सेल को चालू कर दिया गया, तो आज से आप इसकी ख़रीदारी को पूरा कर सकते हैं। सारा कुछ आपको इसमें देखने को मिलेगा, ईएमआई सारा डिटेल्स आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। ola electric के पास फिलहाल कोई डीलर नेटवर्क नहीं है और वो अपने S1 और S1 Pro electric स्कूटरों के लिए डायरेक्ट टू होम मॉडल को अपना रही है। इच्छुक ग्राहकों को अभी भी कंपनी की वेबसाइट पर लॉगिन करना होगा और चार सौ निन्यानवे रुपये की BOOKING राशि का भुगतान करना होगा। कोई भी ग्राहक जो खरीदारी की पूरी प्रक्रिया को ऑनलाइन करना चाहते हैं वह बुधवार से ऐसा कर सकते हैं। इन ग्राहकों को पहले रिजर्व करवाओ पहले पाओ के आधार पर डिलीवरी मिलेगी। ola electric scooter के S1 variant की एक्स शोरूम कीमत निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है, जबकि S1 Pro variant की एक्स शोरूम कीमत एक लाख उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। ola electric ने 7 सितंबर को एक स्टेटमेंट में कहा है कि S1 scooter दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्रति माह की मासिक किस्त ईएमआई पे उपलब्ध होगी। वहीं इस इलेक्ट्रिक स्कूटर के advance version Ola S1 Pro के लिए ईएमआई तीन हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये से शुरू होगी। और ऐसा कुछ आपको आज शाम से सब कुछ देखने को मिल जाएगा। आज शाम छः बजे से आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट से इसको ख़रीद सकते हैं, आप इसका पेमेंट कर सकते हैं, ईएमआई सारा कुछ आप वहां पे डिटेल्स देख सकते हैं। तो आज शाम छः बजे से आप अगर चाहें इस बाइक में, इस स्कूटर में इंटरेस्टेड हैं तो आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। इनका ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। ola electric ने हाल ही में अपने ग्राहकों को आसानी से लोन मुहैया कराने के लिए HDFC bank, ICICI bank, Kotak Mahindra prime और टाटा कैपिटल सहित विभिन्न प्रमुख बैंकों और वित्तीय स्थानों के साथ साझेदारी की है। ओला ने जिन अन्य बैंकों के साथ करार किया है उनमें bank of Baroda, Axis bank, IDFC first bank, IndusInd bank, AU small finance bank, Jana small finance bank और यस बैंक शामिल है। एचडीएफसी ओला और ola electric ऐप पर एलिजिबल ग्राहकों को मिनटों में प्री अप्रूव्ड लोन देगा। ओला की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि टाटा कैपिटल और IDFC first bank digital KYC process करेंगे और एलिजिबल ग्राहकों को इंस्टेंट लोन अप्रूवल देंगे। अगर आपको फाइनेंस की ज़रूरत नहीं है तो आप ओला एस वन के लिए बीस हज़ार रुपये का और एस वन प्रो के लिए पच्चीस हज़ार रुपये का एडवांस पेमेंट कर सकते हैं। बाकी तब दीजिएगा जब कंपनी आपके स्कूटर का इनवॉइस करेगी। ola electric ने कहा है कि डिलीवरी अक्टूबर 2021 से शुरू होगी। इसी महीने से कंपनी टेस्ट राइड भी देगी। टेस्ट राइड के बाद ऑर्डर कैंसिल करने का भी ऑप्शन है। बेशर्त स्कूटर को ओला फैक्ट्री से डिलीवरी के लिए शिप नहीं किया गया हो। ola electric scooter का एस वन वेरिएंट एक बार फुल चार्ज करने के बाद 121 किलोमीटर की दूरी तय कर सकता है, जबकि एस वन प्रो वेरिएंट एक बार फुल चार्ज के बाद एक सौ इक्यासी किलोमीटर तक की दूरी को तय कर सकता है। एस वन वेरिएंट तीन पॉइंट छः सेकेंड में जीरो टू फोर्टी किलोमीटर की प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ता है, जबकि एस वन प्रो वेरिएंट तीन सेकंड में जीरो टू फोर्टी किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड को पकड़ सकता है। वहीं इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की टॉप स्पीड 115 किलोमीटर प्रति घंटा की है। ओला एस वन प्रो में काफ़ी बड़ी बैटरी क्षमता है, 3.97 के डब्ल्यू एच दी गई है। ओला एस वन प्रो की बैटरी एक उच्च क्षमता वाली इकाई होने के कारण पूरी तरह से चार्ज होने में अधिक समय लेती है। इसे फुल चार्ज होने में छः घंटा तीस मिनट का समय लगता है। ola electric का दावा है कि एस वन प्रो बैटरी को सिर्फ 18 मिनट में 50 फीसदी तक चार्ज किया जा सकता है और यह 75 किलोमीटर की ड्राइविंग रेंज देने के लिए काफ़ी होना चाहिए। कुल मिलाकर ola electric scooter में चुनने के लिए 10 कलर ऑप्शन मिलते हैं। बुकिंग के दौरान पसंदीदा रंग का चयन किया जा सकता है और कंपनी की वेबसाइट के मुताबिक यदि ग्राहक चाहे तो स्कूटर के कलर ऑप्शन को बाद में भी बदल सकते हैं। ola electric scooter के दो वेरिएंट है, ओला एस वन और एस वन प्रो। तो इन दोनों के बीच क्या डिफरेंट है उसके बारे में भी थोड़ा सा बेसिक में डिटेल्स आपको दे देता हूँ। अगर इसके मैक्सिमम टॉप स्पीड की बात करें ओला एस वन की, तो इसमें आपको 90 किलोमीटर प्रति घंटा का स्पीड मिलता है, जबकि एस वन प्रो में आपको 115 किलोमीटर प्रति घंटे का टॉप स्पीड मिलता है। और ओला की एस वन में आपको zero to forty three point six second में आपको मिल जाएगा, जबकि ओला की एस वन में आपको तीन सेकेंड में जीरो टू फोर्टी का स्पीड मिल जाता है। वहीं रेंज की बात करें तो एस वन में आपको 121 किलोमीटर का रेंज मिलता है, एस वन प्रो में आपको एक सौ इक्यासी किलोमीटर का रेंज मिलता है। वहीं अगर बात करें एस वन में तो आपको दो मोड मिलते हैं, नॉर्मल मोड और एक स्पोर्ट मोड। और वहीं एस वन प्रो में आपको तीन राइडिंग मोड मिल, नॉर्मल, स्पोर्ट्स और हाइपर मोड। हाइपर मोड में सबसे ज़्यादा आपको टॉप स्पीड देखने को मिल जाएगा। और वहीं इसके कलर में बात करें तो एस वन में आपको पाँच कलर ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जबकि एस वन प्रो में आप दस कलर ऑप्शन चूज कर सकते हैं। पाँच कलर ऑप्शन जो एस वन में मिलते हैं वो आपको यहाँ पे स्क्रीन पे शो होता हुआ दिख जाएगा। वहीं एस वन में आपको मोटर पावर की बात करें तो 8.5 किलोवाट का मिलता है और एस वन प्रो में भी आपको 8.5 किलोवाट का मिलता है। स्टेट वाइज सब्सिडीज छूट मिलने के बाद आपको किस स्टेट में कितना प्राइस मिलने वाला है उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ, जो इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट किया गया है। तो एस वन प्रो का दिल्ली में एक शोरूम कीमत पचासी हज़ार निन्यानवे रुपये होने वाला है और वहीं एस वन प्रो का एक लाख दस हज़ार एक सौ उनचास रुपये होने वाला है।
वहीं गुजरात में एस वन की बात करें तो seventy nine thousand nine hundred ninety nine rupees होगा और एस वन प्रो का गुजरात में एक लाख नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये होगा। महाराष्ट्र में चौरानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये होगा एस वन का और एस वन प्रो का एक लाख चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये होगा एक शोरूम। वहीं राजस्थान की बात करें तो eighty nine thousand nine hundred sixty eight rupees होगा एस वन का और एस वन प्रो का एक लाख उन्नीस हज़ार एक सौ अड़तीस रुपये एक शोरूम होगा। और अदर सिटी और अगर स्टेट के बाद में बारे में बात करें तो आपको सेम प्राइस वही मिलने वाला है जो कि कंपनी ने लॉन्च किया था। ओला एस वन का निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, एस वन प्रो का एक लाख उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। आशा करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आई होगी तो आपने अभी तक वीडियो को लाइक कर दिया होगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया होगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए राइड विथ बाइक।